हेलो एवरीवन, सो आज की इस क्लास में sociology के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने वाले हैं एंड ये क्लास आपके सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है। एंड इस क्लास में प्रश्नों का जो लेवल होगा वो आपके नेट जेआरएफ एग्ज़ाम के साथ साथ ASSISTANT PROFESSOR एग्ज़ाम के लिए रहने वाला है। एंड PRACTICE SET ये फाइव है, इससे पहले चार और क्लासेस हो चुकी हैं। क्लास स्टार्ट हो इससे पहले आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। अगर आप NET, JRF, PGT, GIC या फिर ASSISTANT PROFESSOR एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं sociology से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहाँ से अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहाँ से उन वीडियोस को देख सकते हैं। बस कुछ ही देर में क्लास स्टार्ट होने वाली है। आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। ओके, प्रश्न है, किसने कहा है कि जाति प्रजातंत्र में सहायक है? जाति को प्रजातंत्र में सहायक इनमें से किसने माना है? ऑप्शंस दिए गए हैं F G Bailey, H I Rudolph, M N Srinivas, S C Dubey. यहाँ पर यह किसका कहना है कि जाति प्रजातंत्र में सहायक है? F G Bailey, H I Rudolph, M N Srinivas, S C Dubey. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? H I Rudolph. Option B यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। जाति प्रजातंत्र में सहायक है ये कहना रुडोल्फ का है। बी यहाँ पर राइट है। प्रश्न है, निर्धारणवादी विचारक के रूप में कार्ल मार्क्स बल देते हैं सांस्कृतिक कारक पर, प्रौद्योगिक कारक पर, आर्थिक कारक पर या फिर जैविकी कारक पर। निर्धारणवादी विचारक के रूप में कार्ल मार्क्स बल देते हैं, इनमें से किस पर जोर देते हैं? आर्थिक कारक पर। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और कार्ल मार्क्स को आर्थिक निर्धारणवादी कहा जाता है, ये याद रखिएगा। इसके अलावा कार्ल मार्क्स यानी कि इनकी जितनी भी अवधारणाएं, सिद्धांत हैं, उन सभी को कंप्लीट कराया जा चुका है। प्लेलिस्ट में आपको कार्ल मार्क्स के नाम से फोल्डर मिल जाएगा। जैसे कि अगर इनकी कुछ अवधारणाओं, सिद्धांतों की बात की जाए तो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद का इनका सिद्धांत रहा है। इसके अलावा एक महत्वपूर्ण सिद्धांत है वर्ग संघर्ष का, जो एग्जाम्स में आपको देखने को मिलता है। तो वर्ग संघर्ष यानी कि क्लास कॉन्फ्लिक्ट का जो थ्योरी है वो किसने दी है? कार्ल मार्क्स ने दी है। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम्स में इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसके अलावा स्वयं में वर्ग, स्वयं के लिए वर्ग की अवधारणा दी है। संरचना के दो प्रकार बताए थे, अधिसंरचना और अधोसंरचना। फिर इनका एक सिद्धांत है सरप्लस वैल्यू, यानी कि अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत भी कार्ल मार्क्स ने ही दिया है। ठीक है, तो यहाँ पर सी होगा राइट।
प्रश्न है, इनमें से कौन पश्चिमीकरण की प्रक्रिया को ही आधुनिकीकरण मानते हैं? ठीक है, इनमें से किसने पश्चिमीकरण को, जो पश्चिमीकरण की प्रक्रिया है उसको आधुनिकीकरण कहा है? Wilbert Moore, Daniel Lerner, Yogendra Singh, M N Srinivas. Wilbert Moore, Daniel Lerner, Yogendra Singh, M N Srinivas options हैं। तो यहाँ पर पश्चिमीकरण की प्रक्रिया को आधुनिकीकरण कहने वाले डेनियल लर्नर हैं। बी यहाँ पर राइट होगा। And modernity and post modernity इस टॉपिक को कंप्लीट कराया जा चुका है, इस नाम से आपको प्लेलिस्ट में फोल्डर मिल जाएगा। प्रश्न है, किसने प्रभु जाति की अवधारणा की जगह प्रभु समुदाय की अवधारणा के प्रयोग का सुझाव दिया है? M N Srinivas, S C Dubey, Roy Burman, E A Ross. प्रभु जाति की अवधारणा के स्थान पर उसकी जगह प्रभु समुदाय की जो अवधारणा है उसके प्रयोग की बात किसने की है? M N Srinivas, S C Dubey, Roy Burman, E A Ross. प्रभु जाति की अवधारणा किसकी है? एम एन श्रीनिवास की है। ठीक है, प्रभु जाति की अवधारणा किसने दी है? एम एन श्रीनिवास ने दी है, डोमिनेंट कास्ट, और इस पर क्लास हो चुकी है। प्लेलिस्ट में आपको फोल्डर मिलेगा एम एन श्रीनिवास की महत्वपूर्ण अवधारणाओं के नाम से, और उस फोल्डर में दो क्लासेस, दो वीडियोस मिलेंगी आपको। एक तो संस्कृतिकरण से संबंधित है और दूसरी प्रभु जाति से संबंधित है। इस क्लास को जिसने भी ना देखा हो, इस वीडियोस को जिसने भी ना देखा हो, ये सभी ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि ये टॉपिक्स ऐसे हैं जो कि हर एग्जाम्स में इनसे प्रश्न देखने को मिलता है, पूछा जाता है। और यहाँ पर राइट आंसर रॉय बर्मन हो जाएगा, रॉय बर्मन। और इसकी जगह अगर बात की जाए प्रभु व्यक्ति की, ठीक है, कम्युनिटी हटा दीजिए आप, प्रभु व्यक्ति की अवधारणा किसने दी है? एस सी दुबे ने दी है। प्रश्न है, या किसने कहा है कि द्वितीयक समूह शीत जगत के प्रतिनिधि हैं? प्रभु, लैंडेस, डेविस, समनर। द्वितीयक समूह को शीत जगत का प्रतिनिधि इनमें से किसने कहा? ये पीजीटी के एग्जाम में कई बार प्रश्न पूछा जा चुका है। और यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा लैंडेस। लैंडेस ने द्वितीयक समूह को शीत जगत का प्रतिनिधि कहा है, बी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, भूमिका पर कौन सा कथन गलत है? यह अपेक्षाओं का एक पुंज है। एक व्यक्ति की भूमिका को बिना दूसरे व्यक्ति की भूमिका के उद्वरण को परिभाषित करना असंभव है। भूमिकाएं अधिकारों एवं कर्तव्यों की श्रृंखला है। भूमिका का प्रस्थिति के साथ कोई साहचर्य नहीं है। गलत पूछा जा रहा है। एंड स्टेटस एंड रोल यानी कि प्रस्थिति और भूमिका, इस टॉपिक को कंप्लीट कराया जा चुका है। प्लेलिस्ट में आपको फोल्डर मिल जाएगा, वहां से आप सारी उन क्लासेस को देख सकते हैं। और बात की जाए प्रस्थिति और भूमिका से संबंधित अवधारणाओं की, तो जितनी भी महत्वपूर्ण अवधारणाएं हैं इनसे संबंधित उन सभी को क्लास में कराया गया है एमसीक्यूज़ को सॉल्व कराते कराते, ठीक है। तो एमसीक्यूज़ को सॉल्व करते करते आपका कॉन्सेप्ट भी वहाँ पर क्लियर हो जाएगा उन क्लासेस को अगर आप देख लेंगे तो, ठीक है। क्योंकि अब डायरेक्टली कॉन्सेप्ट से रिलेटेड प्रश्न ही पूछा जाता है कि ये अवधारणा किसकी, स्टेटमेंट दे दिया जाता है, तो जब तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा आपको मुश्किल होगी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, भूमिका और प्रस्तुति के साथ कोई सहचर नहीं है, ये गलत है, ठीक है। डी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, अब यहाँ पर देखिए मिलान करना है, देखकर बताइए सही क्या होगा, सही क्या होगा इसमें से देखकर बताइए आप। तो देखिए जाति व्यवस्था ये स्त्रीकृत समाज हो जाएगा, आश्रम व्यवस्था व्यक्ति के विकास का स्तर, पुरुषार्थ की बात की जाए तो जीवन के लक्ष्यों की प्राप्ति और कर्म का सिद्धांत जन्म मृत्यु चक्र से संबंधित हो जाएगा। बी यहाँ पर राइट होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। प्रश्न है नकारात्मक संदर्भ समूह का अध्ययन किया गया। देखिए यहाँ पर अध्ययन पूछा जा रहा है, ठीक है। अध्ययन किसने किया है नकारात्मक संदर्भ समूह का? Johnson, Ralph Linton, Freud, William Scott. Johnson, Ralph Linton, Freud, William Scott option है। राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? नकारात्मक संदर्भ समूह का अध्ययन किसने किया है? तो विलियम स्कॉट, विलियम स्कॉट होगा, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। प्रश्न है किसने समाज का विभाजन तीन प्रकार के समाज, नातेदारी, सत्ता तथा नागरिकता के रूप में किया है? Morgan, Oppenheimer, Levy, Hobhouse. Morgan, Oppenheimer, Levy, Hobhouse options है। समाज का विभाजन तीन प्रकार के समाज, नातेदारी, सत्ता तथा नागरिकता के रूप में इनमें से किसने किया है? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? हॉब हाउस, ठीक है, हॉब हाउस है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है अब यहाँ पर गलत युग्म का चुनाव करना है, कौन सा गलत है आइए देखते हैं। बाल विवाह निरोधक अधिनियम 1929, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1960, हिंदू गोद लेना और भरण पोषण अधिनियम 1956, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956। बताइए ये सभी कराया गया है। राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर?
राइट आंसर यहाँ पर हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम है। और यह अधिनियम कब आया था, यानी कि आपको इसका वर्ष बताना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आपको इसका अधिनियम का वर्ष बताना है, सही क्या है। प्रश्न है, आधुनिक भारत में सामाजिक परिवर्तन पुस्तक किसने लिखी? आधुनिक भारत में सामाजिक परिवर्तन। ऑप्शंस है S C Dubey, G S Ghurye, M N Srinivas, A D Ross. S C S C Dubey, G S Ghurye, M N Srinivas, A D Ross options है। आधुनिक भारत में सामाजिक परिवर्तन पुस्तक किसने लिखी है? तो यहाँ पर राइट आंसर किस क्या हो जाएगा? M N Srinivas. Option C यहाँ पर राइट होगा। एम एन श्रीनिवास की ये बुक है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है। प्रश्न है एसेस इन सोशियोलॉजिकल थ्योरी, अब ये बुक किसकी है? Max Weber, Kingsley Davis, Parsons, Bottomore options है। एसेस इन सोशियोलॉजिकल थ्योरी किसकी हो जाएगी ये बुक? पार्सन्स, टॉलकेट पार्सन्स की है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा, ठीक है, टॉलकेट पार्सन्स की है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है। प्रश्न है, निम्न में से लोम्ब्रोसो द्वारा प्रस्तुत अपराधी वर्गीकरण में कौन शामिल नहीं है? विक्षिप्त अपराधी, पेशेवर अपराधी, जन्मजात अपराधी, आकस्मिक अपराधी। अपराधी का इन्होंने वर्गीकरण दिया था और इसके अलावा अपराधी जन्मजात होते हैं, ऐसा इनका कहना था लोम्ब्रोसो का। और लोम्ब्रोसो की इस बात का खंडन किया था सदरलैंड ने और उनका कहना था कि अपराधी जन्मजात नहीं होते हैं, बल्कि अपराधी एक सीखा हुआ व्यवहार है। व्यक्ति समाज में लोगों के साथ रहकर, लोगों कुछ व्यक्तियों का ऐसा समूह होता है जो कानून के विरुद्ध क्रियाएं करते हैं, उनका व्यवहार कानून के विरुद्ध होता है, ऐसे लोगों की संगति में रहकर ही व्यक्ति क्या करता है, अपराध करना सीखता है, ठीक है। तो और यहाँ पर क्या होगा? ऑप्शन बी होगा, पेशेवर अपराधी, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। प्रश्न है, गुटों के द्वारा ग्रामीण राजनीति का अध्ययन किसने किया? गुटों के द्वारा ग्रामीण राजनीति का अध्ययन किसने किया है? Partha Chatterjee, David Hardiman, Tom Brass, Shahid Amin options हैं। यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा?
राइट आंसर यहाँ पर क्या है? डेविड हार्डीमैन। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। प्रश्न है, किसने समूहों के वर्गीकरण में लघु समुदाय एवं वृहद समुदाय को अंतर्विष्ट किया है? ऑप्शन है Park and Burgess, Holmes, Tönnies, Robert Redfield. Right answer क्या होगा? रॉबर्ट रेडफील्ड। रॉबर्ट रेडफील्ड का ये कॉन्सेप्ट है, उन्होंने समूह का वर्गीकरण भी इस तरीके से किया, साथ ही आ, आ, उन्होंने लिटिल कम्युनिटी यानी कि लघु समुदाय की भी अवधारणा दी है। इससे संबंधित भी प्रश्न पूछा जाता है कि लघु समुदाय की अवधारणा क्या है, लघु समुदाय की जो विशेषता है, लघुता, विशिष्टता, समरूपता, आत्मनिर्भरता, ये चार विशेषताएं लघु समुदाय की रॉबर्ट रेडफील्ड ने बताई थी। इन विशेषताओं से संबंधित भी प्रश्न पूछा जाता है, इन्हें ध्यान में रखिएगा। साथ में एक प्रश्न बनता है कि लघु समुदाय जन्म से लेकर मृत्यु तक का प्रबंधन है, ये किसका कहना है? तो रॉबर्ट रेडफील्ड का है। फिर लघु परंपरा और वृहद परंपरा की अवधारणा भी रॉबर्ट रेडफील्ड ने भी दी हुई है। तो इन सारी अवधारणाओं को याद रखिएगा। इसके अलावा कृषक समाज, ठीक है, कृषक समाज की भी अवधारणा रॉबर्ट रेडफील्ड की ही है, जो कि एग्जाम्स में पूछी जाती है। आप सभी को जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताए जाते हैं ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं, इन्हें इनके नोट्स बना लिया करिए, क्योंकि ये किसी एक बुक में आपको नहीं मिलेगा। मैंने भी कई सारी बुक्स पढ़ी हैं, उसके बाद नोट्स जो बनाए हैं उसी उसी नॉलेज जो मुझे मिली है उसी के साथ आपसे शेयर की जाती है, तो उसके नोट्स बना लिया करिए, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए पुस्तक से संबंधित प्रश्न है, मॉडर्न इंडियन कल्चर किसकी है? Ralph Linton, Yogendra Singh, M N Srinivas, D P Mukherjee. Book का नाम है modern Indian culture. Ralph Linton, Yogendra Singh, M N Srinivas, D P Mukherjee options हैं। यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा बताइए? ये किसकी हो जाएगी? डीपी मुखर्जी की। धूर्जटी प्रसाद मुखर्जी इनका पूरा नाम है। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। Modern Indian culture DP Mukherjee की बुक है। प्रश्न है, किसका कहना है कि परंपरा जड़ नहीं है, समय के साथ इसमें बदलाव आता रहता है? ऑप्शंस है राधा कमल मुखर्जी, डीपी मुखर्जी, डीएन मजूमदार, रामकृष्ण मुखर्जी। बताइए यहाँ पर सही क्या होगा? राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? परंपरा जड़ नहीं है, समय के साथ इसमें बदलाव आता रहता है, ऐसा कहना किसका है?
DP Mukherjee, Dhurjati Prasad Mukherjee, option B यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है family and kin in Indo European culture किसकी है? S C Dubey, K M Kapadia, G S Ghurye, A M Shah. Family and kin in Indo European culture किसकी हो जाएगी ये book? Family and kin in Indo European culture, S C S C Dubey, K M Kapadia, G S Ghurye, A M Shah. Right answer G S Ghurye है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। और जी एस घुरिये ने जाति व्यवस्था का सबसे पहले व्यवस्थित तरीके से अध्ययन किया था कास्ट क्लास एंड ऑक्यूपेशन में। अपनी पुस्तक कास्ट क्लास ऑक्यूपेशन में इन्होंने सबसे पहले व्यवस्थित तरीके से अध्ययन किया था। प्रश्न है essays on urbanisation of under development societies, अब इस पुस्तक से संबंधित कौन है? ऑप्शन है A R Desai, A M Shah, A G Frank, S C Dubey. Essays on urbanisation of under development societies से संबंधित कौन है? यहाँ पर सही क्या होगा? Right answer A R Desai है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है। बुक है India social structure, M N Srinivas, Levi Strauss, Nadel, R Mukherjee. India social structure किसकी हो जाएगी ये book? India social structure M N Srinivas, option A यहाँ पर राइट है। प्रश्न है urban family and family planning in India, urban family and family planning in India ये किसकी है पुस्तक? A R Desai, K M Kapadia, Irawati Karve, A M Shah options है। A R Desai, K M Kapadia, Irawati Karve, A M Shah options है। Urban family and planning in India, तो ये ए आर देसाई की हो जाएगी, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है। प्रश्न है society and politics in India, ध्यान से देखिएगा, society and politics in India है पुस्तक। Rajni Kothari, Andre Beteille, Robin Fox, Raymond Firth options हैं। Rajni Kothari, Andre Beteille, Robin Fox, Raymond Firth, तो यहाँ पर राइट आंसर आंद्रे बेते है, बी यहाँ पर राइट है। प्रश्न है किसने स्तरीकरण के प्रकार्यात्मक सिद्धांत को संस्थापित असामान्यता के रूप में व्यक्त किया है? A R Desai, G S Ghurye, Andre Beteille, Davis and Moore. स्तरीकरण के प्रकार्यात्मक सिद्धांत को संस्थापित असामान्यता के रूप में इनमें से किसने व्यक्त किया है?
तो यहाँ पर right answer Davis and Moore है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट है। इन्होंने सामाजिक स्तरीकरण का प्रकार्यात्मक सिद्धांत दिया था और जिसकी आलोचना ट्यूमिन ने की थी। प्रश्न है, विचलन के नामकरण के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? Howard and Baker, David Cooper, Sutherland, Collins. विचलन के नामकरण का सिद्धांत किसका है? हॉवर्ड एंड बेकर का। ए यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, वेबलन ने सामाजिक परिवर्तन के निर्णायकवादी सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। उनके सिद्धांत को निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? आर्थिक निर्णायकवादी, प्रौद्योगिकी निर्णायकवादी, सांस्कृतिक निर्णायकवादी या फिर इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर सही क्या होगा? प्रौद्योगिकी निर्णायकवादी होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, किसने कहा है कि परिवार धीरे धीरे समाप्ति की ओर जा रहा है? Parker, Anderson, Goode, Folsom, Robert Bierstedt. Right क्या होगा? परिवार धीरे धीरे समाप्ति की ओर जा रहा है, ऐसा कहना इनमें से किसका है? तो राइट आंसर गुडे हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, धर्म आध्यात्मिक शक्ति में विश्वास है या किसने कहा? Frazer, E B Tylor, Durkheim, Weber. धर्म आध्यात्मिक शक्ति में विश्वास है या कहना किसका था? Option B E B Tylor. प्रश्न है, लघु समुदाय जन्म से मृत्यु तक का प्रबंधन है या किसने कहा? B R Chauhan, S C Dubey, Robert Redfield, McKim Merritt. And आपसे कल की क्लास में एक क्वेश्चन पूछा गया था बुक से संबंधित, the social construction of reality. इसका सही सही आंसर सुजल ने दिया है, अमित ने दिया है, इसके अलावा प्रीति जी ने दिया है, खुशबू ने भी दिया है। ठीक है, इन लोगों ने आंसर्स दिए हैं, बाकी लोगों ने नहीं दिए हैं। लघु समुदाय जन्म से मृत्यु तक का प्रबंधन है, ये किसने कहा है? तो यहाँ पर राइट आंसर रॉबर्ट रेडफील्ड हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है। प्रश्न है, चेतन तथा अचेतन प्रकार के सामाजिक नियंत्रण का उल्लेख किसने किया है? एंड सोशल कंट्रोल, सामाजिक नियंत्रण, इस टॉपिक को कंप्लीट कराया जा चुका है, इसका भी आपको प्लेलिस्ट में फोल्डर मिल जाएगा। Charles Cooley, Gurvitch and Moore, Lapier, Coleman Him options हैं। यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? चेतन तथा अचेतन प्रकार के जो सामाजिक नियंत्रण है उसकी बात किसने की है? सामाजिक नियंत्रण के ये दो प्रकार, चेतन सामाजिक नियंत्रण और अचेतन सामाजिक नियंत्रण किसने बताए हैं?
तो यहाँ पर कूले है और कूले के साथ बर्नॉट को भी आपको याद रखना है। कूले एंड बर्नॉट ने ये दो प्रकार दिए थे। हो सकता है ऑप्शंस में कूले ना हो, केवल बर्नॉट ही हो, ठीक है। एंड लास्ट क्वेश्चन है, किसने जाति का एक बंद वर्ग के रूप में वर्णन किया है? R K Mukherjee, DP Mukherjee, D N Majumdar, A R Desai. जाति का एक बंद वर्ग के रूप में वर्णन इनमें से किसने किया है? जाति को एक बंद वर्ग किसने कहा है? तो डी एन मजूमदार ने कहा है, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा और इनका हो जनजाति पर भी अध्ययन रहा है। तो आज की क्लास में बस इतना ही। I hope ये आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you.